अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आज हम सबक नंबर एक का आगाज़ करने लगे हैं, जिसका उन्वान है Hamara Watan Pakistan। ठीक है, तो Hamara Watan Pakistan, Pakistan के बारे में आज हम पढ़ेंगे। Hamara Watan Pakistan, Hamara Watan Pakistan है, ये बर-आज़म एशिया में वाक़ है। पाकिस्तान चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को वजूद में आया, यानी वजूद में आया का मतलब होता है पाकिस्तान चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को बना। इसका दारुल हुकूमत इस्लामाबाद है। सिंध, बलोचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब पाकिस्तान के चार सूबे हैं। ठीक है, पाकिस्तान के चार सूबे हैं, सिंध, बलोचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब। इसके अलावा गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद जम्मू कश्मीर भी पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम इलाके हैं। और जो गिलगित बल्तिस्तान है और आज़ाद जम्मू कश्मीर है, ये पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम इलाके हैं। ठीक है, ये इलाके हैं पाकिस्तान के। आज़ाद जम्मू कश्मीर का दारुल हुकूमत मुज़फ़्फ़राबाद है, जबकि गिलगित बल्तिस्तान के दारुल हुकूमत का नाम गिलगित है। रकबे के लिहाज से सबसे बड़ा सूबा बलूचिस्तान है, जबकि आबादी के लिहाज से बड़ा सूबा, जिस तरह आप ये देख सकते हैं, ये पाकिस्तान का नक्शा है। यहाँ पे बलूचिस्तान, सिंध, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, ठीक है, ये क्या है, ये चार सूबे हैं पाकिस्तान के। और गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद जम्मू कश्मीर जो है वो इलाके हैं पाकिस्तान के। ठीक है, सरगर्मी, दिए गए पाकिस्तान के नक्शे को गौर से देखें और चारों सूबों और वफाकी इलाकों के नाम लिखें। ठीक है, ये हमें पाकिस्तान का नक्शा दिया गया है, इस पर हमने चारों सूबों और वफाकी इलाकों के नाम लिखने हैं। ठीक है, इस तरह से आप पाकिस्तान के सूबों और उनके वफाकी हुकूमत का नाम लिखेंगे। ठीक है, अब हम पढ़ते हैं पाकिस्तान का परचम। हर मुल्क की तरह पाकिस्तान का परचम भी इसकी पहचान है। इसमें सब्ज़ और सफ़ेद रंग है। परचम में सब्ज़ रंग मुसलमानों और सफ़ेद रंग दूसरे मज़ाहिब के लोगों को ज़ाहिर करता है। इस पर बना हुआ चांद तरक्की और सितारा रोशनी और इल्म की इलामत है। ठीक है, जिस तरह ये पाकिस्तान का परचम है, आप देख सकते हैं, इसमें जो सब्ज़ रंग है ये मुसलमानों को ज़ाहिर करता है। ठीक है, और जो सफ़ेद रंग है ये दूसरे मज़ाहिब के लोग, ठीक है, जिस तरह क्रिश्चियन है, हिंदू हैं, ईसाई हैं, तो उनको ज़ाहिर करता है। और ये जो पाकिस्तान के ऊपर चांद बना हुआ है ये पाकिस्तान की तरक्की की इलामत है। ठीक है, और ये जो सितारा है ये रोशनी और इल्म की इलामत है।
क्या आप जानते हैं ज़मीन के बड़े खुश्क टुकड़े या इलाके को बर-आज़म कहते हैं और दुनिया में सात बर-आज़म हैं, ठीक है। ज़मीन के खुश्क टुकड़े या ज़मीन के खुश्क हिस्से या ज़मीन के खुश्क इलाके को हम क्या कहते हैं? बर-आज़म कहते हैं, ठीक है। तो दुनिया में जो कुल जो है वो सात बर-आज़म हैं। सरगर्मी, अपने उस्ताद की रहनुमाई में कापी पर पाकिस्तान का परचम बनाएं और इसमें रंग भरें। कौन सा रंग मुसलमानों और दूसरे मज़ाहिब को ज़ाहिर करता है, निशानदही करें, ठीक है। तो आपने अपने टीचर की मदद से अपनी कापी पर पाकिस्तान का परचम बनाना है और उसमें आपने रंग भरने हैं और उसमें आपने ये भी बताना है कि कौन सा रंग जो है वो मुसलमानों को ज़ाहिर करता है और कौन सा रंग जो है वो दूसरे मज़ाहिब को ज़ाहिर करता है। पाकिस्तान के सूबे। पाकिस्तान के चार सूबे और वफाक के ज़ेर इंतज़ाम इलाके अपने अपने रहन सहन की अक्कासी करते हैं। सूबा सिंध। सूबा सिंध के लोग सिंधी ज़ुबान बोलते हैं और लिबास में शलवार कमीज़, अजरक और सिंधी टोपी पहनते हैं। खाने में यहाँ के लोग चावल, कोकी और पालक खाना पसंद करते हैं। कराची सूबा सिंध का दारुल हुकूमत है। कोकी सिंधी रोटी है, ठीक है ना। कोकी किसको कहते हैं? सिंधी रोटी को कहते हैं। और जो आटा, प्याज, धनिया, सब्ज़ मिर्च, अनारदाना और ज़ीरा से मिलकर बनती है। सूबा पंजाब। आबादी के लिहाज से पंजाब सबसे बड़ा सूबा है। यहाँ के लोग ज़्यादातर पंजाबी बोलते हैं। इसके अलावा सराइकी और पोटोहारी भी बोली जाती है। मर्दों का रवायती लिबास शलवार कमीज़, पगड़ी, कुर्ता और तहमंद है, जबकि औरतें शलवार कमीज़ पहनती हैं। और ये देखें यहाँ बादशाही मस्जिद है, ठीक है ना। ये कहाँ वाक़ है? ये लाहौर में वाक़ है। लाहौर सूबा पंजाब का दारुल हुकूमत है। यहाँ के लोग खाने में सरसों का साग, मक्खन और पीने में लस्सी पसंद करते हैं। क्या आप जानते हैं पंजाब का मशहूर खेल कबड्डी दुनिया में मशहूर है। तो पंजाब का सबसे मशहूर खेल कौन सा है? कबड्डी, और ये दुनिया में सबसे ज़्यादा मशहूर है। इस तस्वीर में आप देखकर बता सकते हैं कि ये कौन सा खेल खेला जा रहा है? जी हाँ, तो ये कौन सा खेल है? ये कबड्डी है, ठीक है। ये दुनिया में मशहूर तरीन जो है वो खेल है, ठीक है। और पंजाब में सबसे ज़्यादा ये खेल जो है वो खेला जाता है। सूबा खैबर पख्तूनख्वा। सूबा खैबर पख्तूनख्वा का दारुल हुकूमत पेशावर है। ये खूबसूरत पहाड़ों और वादियों पर मुश्तमिल है। यहाँ के लोग पश्तो, हिंदकू, सराइकी, कहवार और कोहिस्तानी ज़ुबानें बोलते हैं। मर्दों का लिबास शलवार कमीज़, पगड़ी, चित्राली टोपी, क्राकली और पेशावरी चप्पल है। औरतें कढ़ाई वाली कमीज़ और शलवार पहनती हैं। यहाँ के मशहूर खाने पुलाव और चपली कबाब हैं। कहवा भी शौक़ से पिया जाता है, ठीक है। क्या आप जानते हैं अतन और हटक यहाँ के मशहूर रक्स हैं, ठीक है। सूबा बलोचिस्तान रकबे के लिहाज से ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है। बलूचिस्तान में बलोची, पश्तो, ब्राहवी ज़ुबानें बोली जाती हैं। मर्दों का लिबास शलवार कमीज़ और पगड़ी है, जबकि औरतें कढ़ाई वाला कुर्ता और शलवार पहनती हैं। बलूचिस्तान का ख़ास खाना सज्जी और कड्डी कबाब है। क्वेटा बलूचिस्तान का दारुल हुकूमत है। यहाँ का खुश्क मेवा बहुत मशहूर है, ठीक है। ज़ियारत में Quaid-e-Azam मोहम्मद अली जिन्ना की रिहाइश गाह। तो ये क्या ये क्या है? ये Quaid-e-Azam मोहम्मद अली जिन्ना की ज़ियारत के अंदर क्या है? एक रिहाइश गाह है और ये एक तफरीही मुकाम भी है। आज़ाद जम्मू कश्मीर। आज़ाद जम्मू कश्मीर पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम इलाका है। मुज़फ़्फ़राबाद आज़ाद जम्मू कश्मीर का दारुल हुकूमत है। यहाँ पहाड़ी, हिंदकू, गोजरी और कश्मीरी ज़ुबानें बोली जाती हैं। कश्मीर के लोगों की पसंदीदा खुराक चावल, कश्मीरी कुलचा और कश्मीरी चाय है। यहाँ के मर्द और ख़वातीन दोनों पहन पहनते हैं। ये है मुज़फ़्फ़राबाद, ठीक है ना, आज़ाद जम्मू कश्मीर, ठीक है। ये इलाका आप देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत इलाका है। क्या आप जानते हैं आज़ाद जम्मू कश्मीर की अपनी हुकूमत है और ये पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम इलाका है। गिलगित बल्तिस्तान। गिलगित बल्तिस्तान पाकिस्तान के शुमाल में वाक़ है। इसका दारुल हुकूमत गिलगित है। गिलगित बल्तिस्तान में लोग शीना, कहवार, बरोशस्की और बल्ती ज़ुबानें बोलते हैं। यहाँ के मर्द आम तौर पर सफ़ेद शलवार कमीज़ और गिलगिती ऊनी टोपी पहनते हैं। औरतें शलवार कमीज़ और टोपी पहनती हैं। यहाँ के लोग रोटी, मक्खन और गोश्त से बनी ग़िज़ा खाते हैं। क्या आप जानते हैं राकापोशी गिलगित बल्तिस्तान की मशहूर पहाड़ी चोटी है, ठीक है ना। तो गिलगित बल्तिस्तान की मशहूर पहाड़ी चोटी कौन सी है? राकापोशी, ठीक है ना। सरगर्मी। पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों की सकाफ़त पर मबनी तस्वीर जमा करें, हम जमातों को दिखाएं और उनके बारे में बातचीत करें। अपने उसातिज़ा की रहनुमाई में ग्रुप में दिए गए सूबों और पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम इलाकों को चार्ट पेपर पर ट्रेस करके इनके टुकड़े बनाएं। अब इन टुकड़ों को आपस में मिलाते हुए पाकिस्तान का नक्शा मुकम्मल करें, ठीक है। तो अपनी टीचर की मदद से आप पाकिस्तान के सूबे और इनके जो ज़ेर इंतज़ाम इलाके हैं उनको चार्ट पेपर पर ट्रेस करके उनके टुकड़े बना लें और फिर आप इन टुकड़ों को आपस में मिलाकर पाकिस्तान का नक्शा मुकम्मल करें।
इस तरह आप पाकिस्तान के सूबों और उनके जो ज़ेर इंतज़ाम इलाके हैं उनको ट्रेस करके तो इनको इस तरह से टुकड़ों में काट के फिर उसके बाद पाकिस्तान का मुकम्मल नक्शा बनाएं। मश्क। सवाल नंबर एक, नीचे दिए गए सवालात में से दुरुस्त जवाब के सामने टिक का निशान लगाएं। पाकिस्तान कब वजूद में आया? तेईस मार्च उन्नीस सौ चालीस को, चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, ग्यारह सितंबर उन्नीस सौ अड़तालीस को। तो पाकिस्तान चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को वजूद में आया, तो हम इसके आगे टिक लगाएंगे। पाकिस्तान के कितने सूबे हैं? चार, पाँच, छः। तो पाकिस्तान के कितने सूबे हैं? चार सूबे हैं। पाकिस्तान के चार सूबे हैं। पाकिस्तान के परचम में कितने रंग हैं? दो, तीन, चार। तो पाकिस्तान के परचम में दो रंग हैं, ठीक है। कौन कौन से? एक सब्ज़ और एक सफ़ेद। सवाल नंबर दो, मुंदरजा ज़ैल बयानात के सामने दुरुस्त पर टिक और गलत पर क्रॉस का निशान लगाएं। पाकिस्तान के परचम में सब्ज़ रंग दूसरे मज़ाहब की निशानदही करता है। तो क्या पाकिस्तान के परचम में जो सब्ज़ रंग है वो दूसरे मज़ाहब की निशानदही करता है? जी नहीं, बल्कि पाकिस्तान के परचम में जो सब्ज़ रंग है वो मुसलमानों की निशानदही करता है। तो ये क्या होगा? क्रॉस। आज़ाद जम्मू कश्मीर का इलाका मुज़फ़्फ़राबाद है, ठीक है। तो जी हाँ, आज़ाद जम्मू कश्मीर का इलाका कौन सा है? मुज़फ़्फ़राबाद। रकबे के लिहाज से बलूचिस्तान पाकिस्तान का सबसे छोटा सूबा है। नहीं, रकबे के लिहाज से बलूचिस्तान पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है। तो ये क्या होगा? क्रॉस होगा, ठीक है, क्योंकि सबसे बड़ा सूबा कौन सा है रकबे के लिहाज से? बलूचिस्तान। पंजाब आबादी के लिहाज से पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है। तो ये क्या है? टिक, क्योंकि पंजाब जो है वो आबादी के लिहाज से पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है। गिलगित बल्तिस्तान पाकिस्तान के जनूब में वाक़ है। तो ये क्या है? क्रॉस। जनूब में नहीं बल्कि गिलगित बल्तिस्तान पाकिस्तान के शुमाल में वाक़ है। सवाल नंबर तीन, पाकिस्तान के दारुल हुकूमत का क्या नाम है? ठीक है, तो पाकिस्तान के दारुल हुकूमत का क्या नाम है? इस्लामाबाद, ठीक है। सवाल नंबर चार, सिंध और खैबर पख्तूनख्वा की सकाफ़त का फ़र्क नीचे लिखें, ठीक है ना। सिंध और खैबर पख्तूनख्वा की ज़ुबान का फ़र्क लिखेंगे, लिबास का और खाने का। नंबर एक, सिंध में सिंधी ज़ुबान बोली जाती है, ठीक है, और खैबर पख्तूनख्वा में पश्तो, हिंदको, सराइकी, कहवार और कोहिस्तानी ज़ुबानें बोली जाती हैं।
नंबर दो पे है, लिबास में शलवार कमीज़, अजरक और सिंधी टोपी पहनी जाती है, ठीक है। और खैबर पख्तूनख्वा में लिबास में शलवार कमीज़, पगड़ी, चित्राली टोपी, कराकली और पेशावरी चप्पल जो है वो पहनते हैं खैबर पख्तूनख्वा के लोग, ठीक है। और सिंध में खाने में लोगों को ज़्यादातर खाने में लोग चावल, कोकी और पालक शौक़ से खाते हैं, ठीक है। और खैबर पख्तूनख्वा में खाने में पुलाव और चपली कबाब शौक़ से खाते हैं, ठीक है। इस तरह ये सबक मुकम्मल हुआ। इसके साथ मुझे दें इजाज़त, अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।